हेलो दोस्तों, जब भी आप लोग पढ़ने बैठते हो, अगर आपके मन में भी ऐसे सवाल चलते हैं, कौन सी बुक से पढ़ा जाए, कितना पढ़ा जाए, नोट्स कैसे बनाए जाए, स्ट्रेटेजी कैसे बनाई जाए, जीके को लंबे टाइम तक दिमाग में कैसे रखा जाए, तो दोस्तों आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक टॉपर नोट्स कैसे बनाता है, कैसे पढ़ाई करता है, और तो दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा कि lucent book को कैसे पढ़ना है। यूट्यूब का सबसे शानदार और जानदार तरीका मैं लेकर आ गया हूँ। अपनी लाइफ के सिर्फ 10 मिनट निकालकर यह वीडियो पूरा देख लो तो दोस्तों 100% 2021 में आप लोग एक सिलेक्शन ले लोगे, 2021 में एक नौकरी ले लोगे। 100% गारंटी देता हूँ इस बात की। मैं आपको बताऊंगा कि टॉपर नोट्स कैसे बनाता है, कैसे पढ़ाई करता है और कैसे आपको सिलेक्शन लेना है। ठीक है गाइज। गाइज अगर वीडियो पसंद आए एक लाइक जरूर ठोक देना और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में इस इन्फॉर्मेशन को शेयर कर देना। आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं अगर वीडियो पसंद आए तो। गाइज अगर आप इनमें से किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बेस्ट होने वाली है। आप लोग देख सकते हो, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एक सिलेक्शन लेना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बेस्ट होने वाली है। आगे देख लेते हैं एक छोटी सी कोटेशन आपके लिए। किसी ने क्या खूब बात कही है, सपने वो नहीं होते जो नींद में आते हैं, सपने दोस्तों वे होते हैं जो नींद को हराम कर देते हैं। तो दोस्तों आपको ये भी बताऊंगा कि आपको मोटिवेट कैसे रहना है, कैसे आपको लगातार पढ़ाई करनी है, कैसे आपको सिलेक्शन लेना है। दोस्तों अभी एक सर्वे हुआ था कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, आपका लगभग आपका अब आपका पोर्शन 60% तक आपका जो पोर्शन होता है किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम का, तो दोस्तों वो आपका जीके जीएस कवर करता है। मतलब जीके जीएस से ही आपका मैक्सिमम पोर्शन आने लगा है। तो आप लोग समझ सकते, मतलब आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो कितना वैल्यू आपके जीके जीएस का है। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मैं खुद कैसे नोट्स बनाता हूँ, कैसे कौन से पेन में यूज़ करता हूँ, कैसे मैं तैयारी करता हूँ। तो गाइज यह वीडियो आपके लिए मैं आपको बोल रहा हूँ, 100% गारंटी देता हूँ इस बात की। अगर आपने आज यह वीडियो पूरा देख लिया तो दोस्तों यहाँ से आपको कोई ना कोई नई चीज़ पता चलेगी। अगर मैं आपको नहीं बता पाया तरीका तो दोस्तों मैं वीडियो डिलीट कर दूंगा। ठीक है गाइज, सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए जो ये तरीका होगा ये बेस्ट रहेगा, 100% ये आपका वैलिड तरीका है। कैसे आपको पढ़ाई करनी चाहिए, कैसे आपको जीके तैयार करनी चाहिए। तो the guys YouTube पे सबसे पहली बार सबसे शानदार और जानदार तरीका लुसेंट को पढ़ने का। तो दोस्तों आपको कैसे पढ़ना है देख सकते हो आप लोग, सभी गवर्नमेंट एग्जाम की बात मैं यहाँ पर करूँगा, ठीक है गाइज। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सबसे पहले अगर आपने मान के चलो आपने lucent book को हाथ में लिया हुआ है और आपको यहाँ पर आपने इंडियन हिस्ट्री को उठा लिया, तो गाइज इसमें से आपका मॉडर्न हिस्ट्री जो होता है, मॉडर्न हिस्ट्री आपका सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है। इसी से ही आपका लगभग 80% पोर्शन यहाँ पर कवर होता है। किससे? जो आपका इतिहास होता है। अगर आपने मॉडर्न हिस्ट्री को पक्का कर लिया तो दोस्तों कोई भी एग्जाम आप लोग क्रैक कर सकते हो। अगर बात की जाए भूगोल की, ज्योग्राफी की, अगर आपने कोई जो इनके हिट टॉपिक होते हैं, जो कि मतलब वर्ल्ड ज्योग्राफी होती है और इंडियन ज्योग्राफी होती है, पॉलिटी के लिए मैंने बोला है ज़्यादातर पोर्शन आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह से आता है, मैक्सिमम जो पोर्शन होता है वो आपका आता है संविधान से यानी कॉन्स्टिट्यूशन से। अगर बात की जाए इकोनॉमिक्स, जो इनके हिट टॉपिक होते हैं, साइंस में बायोलॉजी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, फिजिक्स के हिट टॉपिक और केमिस्ट्री के हिट टॉपिक, ठीक है गाइस। आगे बात कर लेते हैं इसकी आपकी विज्ञान और प्रौद्योगिकी की। तो दोस्तों इसमें जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना दूंगा, लेकिन जो भी आपके छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं उनसे आपको Notes बनाने चाहिए। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कैसे मैं खुद के Notes बनाता हूँ, कैसे मैं कौन से पेन में यूज़ करता हूँ, आगे देख लेते हैं। और दोस्तों एक सर्वे के अनुसार पता चला है जीके पढ़ने का टाइम सुबह के छः बजे से लेकर सुबह के छः बजे से लेकर नौ बजे तक का टाइम सबसे बेस्ट माना जाता है, ठीक है गाइस। सबसे बेस्ट टाइम माना जाता है सुबह के छः बजे से लेकर और नौ बजे तक। अगर आप इस टाइम पे पढ़ाई करते हो तो दोस्तों डेफिनेटली आपके दिमाग में बैठ जाती है चीज़ें, कभी भी आप लोग नहीं भूल पाते। और सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है वो होता है आपका रिवीजन। आप कितने बढ़िया से रिवीजन कर रहे हो, रिवीजन का मतलब होता है बार-बार किसी चीज़ को दोहराना, ये सबसे बड़ा फैक्टर होता है। तो गाइज अब मैं बात करता हूँ कि Notes कैसे बनाने चाहिए और कैसे आपको यहाँ पर आपको Notes बनाने चाहिए और आपको कि कौन से पेन का मैं खुद यूज़ करता हूँ, कैसे Notes बनाता हूँ। पहले एक बात बता देता हूँ, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा। आपको करना क्या है, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइस, बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल Examatic Study पर टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइस यह वीडियो आपके लिए बेस्ट होने वाली है और वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे और शेयर कर देंगे। अब मैं बात कर लेता हूँ Notes की।
मैं खुद के नोट्स कैसे बनाता हूँ गाइस, आप आप लोग देख सकते हो। जैसे मैंने लुसेंट से इतिहास का पोर्शन उठा लिया, तो क्या करेंगे, जैसे मान के चलो मैं यहाँ से पढ़ रहा हूँ मुगल साम्राज्य यानी मुगल एम्परर। मैंने बाबर का एक टॉपिक उठाया, उसके जो संस्थापक थे मुगल एम्परर के, मुगल साम्राज्य के, उनका नाम था बाबर। इनका शासनकाल कब से कब तक था? 1526 ईस्वी तक, मतलब 1526 से लेकर 1530 ईस्वी तक। इनका जन्म कब हुआ था? 14 फरवरी उन्नीस चौदह सौ तिरासी में। 24 फरवरी 1483 में इनका जन्म हुआ था और पिता का नाम था उमर शेख मिर्जा। उमर शेख मिर्जा इनका नाम था। और दोस्तों गांव कौन सा था? फरंग फरंगाना, फरंगाना इनका गांव था। पिता की गद्दी इन मतलब पिता की जो गद्दी थी इन्हें कब मिली थी? 8 जून 1434 को। और बाबर के जो पुत्र थे उनका नाम क्या क्या था? हुमायूं, कामरन, अस्करी और हिंदाल, इनके ये नाम थे। भारत का आक्रमण, भारत पर इन्होंने आक्रमण कब कब किया था, मतलब कितनी बार किया था बाबर ने? 5 बार। तो दोस्तों अगर आप इस तरीके से नोट्स बनाओगे कोई भी पॉइंट आपका कभी भी मिस नहीं होगा और कोई भी आपकी कभी कोई गलती नहीं होगी और आपको ऐसे नोट्स पढ़ने में मज़ा भी आएगा। मैं आपको बताऊंगा मैं खुद कौन से पेन यूज़ करता हूँ। ये तरीका आपको करना है, अप्लाई करना है। अगर आपको ये तरीका बढ़िया लगा तो आप लोग कमेंट करके बताना, सर हमें आपका तरीका बढ़िया लगा और हम ऐसे ही पढ़ाई करेंगे ऐसे ही। और जो दो, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए, एक आपसे इम्पोर्टेंट गुजारिश करता हूँ, लाइक कर देना और सभी दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना कैसे आपको नोट्स बनाने चाहिए, ठीक है गाइज। और जो भी बच्चा पहली बार वीडियो को देख रहा है, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेगा गाइज, ठीक है। अब देखो मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर केमिस्ट्री की, रसायन की। अगर मान के चलो आपने कोई प्रमुख विस्फोटक ले लिया, जैसे डायनामाइट ले लिया, इसकी खोज कब हुई थी? 1867 में। किसने की थी? अल्फ्रेड नोबल ने। इस तरीके से आप नोट्स बना सकते हो, ये तरीका आपका बेस्ट रहेगा। जैसे आपने टीएनटी ले लिया, ट्राई नाइट्रोटोलुइन, इसकी विधि क्या है मैंने यहाँ पर लिख दी है, विस्फोटक गति क्या है, ऐसे लिख सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं, यही तरीका आपका नोट्स बनाने का रहेगा। जैसे मैंने आरडीएक्स ले लिया, जिसकी फुल फॉर्म है रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सप्लोसिव, और इसका विस्फोटक गति क्या है, यानी एक्सप्लोसिव हीट स्पीड क्या है, 1510 किलो कैलोरी पर किलोग्राम, ठीक है गाइस। तो ये तरीका आपका नोट्स बनाने का हो सकता है। मतलब ये तरीका मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि दोस्तों मैंने अपनी लाइफ में ये चीज़ें फेस की हैं कि एक बढ़िया नोट्स ना होने के कारण भी आपका सिलेक्शन कई बार रुक जाता है। क्योंकि दोस्तों अगर आपके पास में नोट्स बहुत ही अच्छी राइटिंग में होंगे, ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग में होंगे, तो गाइज़ आप लोगों को पढ़ने में भी मज़ा आएगा और आप लोगों को अपने टारगेट को फोकस करने में भी मज़ा आएगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरी तरीका पसंद आया, मेरा तरीका पसंद आया और आपको वीडियो का जो भी आपको वीडियो है वो पसंद आई, तो दोस्तों कमेंट करके बताना कि सर हम आपकी बात से एग्री करते हैं, हमने वीडियो को शेयर कर दिया और लाइक भी कर दिया है। एक लाइक तो यार दोस्तों ठोक दोगे ज़रूर। अब बात कर लेता हूँ मैं खुद कौन से पेन यूज़ करता हूँ। एक छोटा सा ये तरीका भी आपका नोट्स बनाने का हो सकता है, ठीक है गाइज। जैसे मान के चलो आपने ये आपके चिट नोट होते हैं। चिट नोट कौन से होते हैं? बाज़ार में आपकी छोटी-छोटी चिट आती हैं, चिट आती हैं, उनको आप दीवार पे चिपका सकते हो अपने जो आपका स्टडी रूम है। जैसे मैंने उठाया रेशम कीट, इसके अध्ययन को क्या बोलते हैं? सेरिकल्चर। और जो सांप होते हैं उनके अध्ययन को क्या बोलते हैं? ओफियोलॉजी। और जो दोस्तों जो कीट का अध्ययन होता है उसको बोलते हैं ईटोमोलॉजी, एंटोमोलॉजी सॉरी। फलों के अध्ययन को बोलते हैं पोमोलॉजी। और एक आगे मैंने बोला है गुणसूत्र, बिल्ली में कितने होते हैं? अड़तीस, आलू में अड़तालीस, कबूतर में अस्सी और मनुष्य में छियालीस। तो दोस्तों ये जो चीट नोट बनाने का तरीका होता है ये भी आपके लिए बेस्ट रहेगा। मतलब इस तरीके से भी आप लोग यहाँ पर नोट्स बना सकते हो और अपने सिलेक्शन को हंड्रेड परसेंट पक्का कर सकते हो। दोस्तों ये जो ये तरीके होते हैं यही आपके टॉपर फॉलो करते हैं, इन तरीके से ही टॉपर पढ़ाई करते हैं। तो दोस्तों यही तरीका मैंने आपके सामने यहाँ पर रिवील कर दिया है, आपको बता दिया है। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों ये मैं खुद पेन कौन से यूज़ करता हूँ नोट्स बनाने में, ये आपके होते हैं दो सौ से दो सौ से लेकर ये आपके दो सौ पचास रुपये तक के ये आपके ऑनलाइन मिल जाएंगे। आप इसको ऑर्डर भी कर सकते हो। इनका नाम है आर्ट लाइन एग्रो लाइन। ये आपके कैलीग्राफी पेन होते हैं जिनसे आप हेडलाइन बना के lucent book के नोट्स बना सकते हो। ठीक है गाइज, ये तरीका भी मैंने आपको बता दिया, ये आपके ऑनलाइन बुक भी हो सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये मेरा तरीका पसंद आया होगा, आपको लुसेंट पढ़ने का तरीका भी आपके दिमाग में बैठ गया होगा। तो दोस्तों आप लोगों से एक बार फिर मैं बहुत बहुत विनती करता हूँ, आप लोग कमेंट करके बताएंगे आपको वीडियो कैसा लगा, अपना रिव्यू देंगे, अपना रिव्यू देंगे और कमेंट करके बताएंगे सर हम आपकी बात से एग्री करते हैं, हमें वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर ठोक देना। ठीक है गाइज़, एक लाइक ज़रूर ठोक देना और गाइज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर कर देना। अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल Examatic Study पर टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर। भगवान करे आपके सारे सपने सच हों। धन्यवाद।